राम राम किसान भाइयों, मैं नितिन फिर से हाजिर हूँ आपके अपने चैनल Nitin DeoL में। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे गेहूं की फसल की यदि बढ़वार रुक गई है, गेहूं की फसल पीली पड़ गई है, तो ऐसा क्या किया जाए कि गेहूं की फसल की बढ़वार भी होनी शुरू हो जाए और जो पीलापन हमारी गेहूं की फसल पर आया है ये भी खत्म हो जाए और हमारी गेहूं जो है अच्छी तरीके से ग्रोथ करनी शुरू कर दे। किसान भाइयों, इस वीडियो को यदि आप पूरा देखते हैं तो आप एक सही और अच्छी जानकारी ले पाएंगे। इस चैनल पर किसान भाइयों आपको सभी तरह की खेतियों के बारे में अच्छी जानकारी दी जाएगी। यदि आप किसी भी टॉपिक पर कोई वीडियो बनवाना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं तुरंत ही वो वीडियो बना करके आप सभी किसान भाइयों को दूंगा। और यदि आपके कुछ प्रश्न हैं, आपके कुछ कमेंट हैं, तो आप at the rate Nitin DeoL करके पूछ सकते हैं या फिर हैशटैग Nitin DeoL करके भी आप अपने प्रश्न पूछ सकते हैं। आपके जो भी प्रश्न लगभग सभी किसान भाइयों के लिए ज़रूरी होंगे उन सब की वीडियो रविवार रात सात बजे आपको मिलेगी। और यदि सभी किसानों के लिए प्रश्न जरूरी नहीं है तो आपको तुरंत ही जवाब दे दिया जाएगा। शुरू करते हैं आज का टॉपिक, गेहूं की फसल की बढ़वार और पीलेपन को हम किस तरीके से दूर कर सकते हैं। किसान भाई, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, गेहूं का यदि बढ़वार रुक गई है तो गेहूं की बढ़वार दो से तीन चीज़ों की वजह से रुकती है। या तो आपकी गेहूं की फसल के अंदर जिंक की कमी हो जाती है। यदि जिंक की आप कमी आपकी गेहूं की फसल के अंदर आएगी तो आपकी गेहूं की फसल की जो बढ़वार है वह रुक जाएगी। यदि Sulphur की कमी गेहूं की फसल के अंदर होगी तब भी बढ़वार रुक जाएगी। या फिर किसान भाइयों, आपने अपनी गेहूं की फसल के अंदर पानी ज़्यादा लगा दिया है, इसकी वजह से भी बढ़वार रुक जाती है। और आपकी गेहूं की फसल का जो कलर पीला पड़ रहा है ये भी जिंक की कमी के कारण भी कलर पीला पड़ता है, Sulphur की कमी के कारण भी पीला पड़ता है। और यदि आपने पानी ज़्यादा दे दिया है तब भी आपकी गेहूं की फसल का जो कलर होगा, जो रंग होगा, वह पीला पड़ना शुरू हो जाएगा और आपकी गेहूं की फसल की पूरी बढ़वार रुक जाएगी। तो किसान भाइयों, यदि बढ़वार रुक गई है या फिर गेहूं की फसल आपकी पीली पड़ गई है, इन दोनों ही कंडीशनों में जो तरीका मैं बता रहा हूं इस तरीके को आप बिल्कुल इसी तरीके से उपयोग में लाएं जैसे मैं आपको बता रहा हूं, तो आप बहुत आसानी के साथ मात्र सत्तर से अस्सी रुपए के खर्चे में ही अपनी गेहूं की फसल की बढ़वार को भी पूरा ले पाएंगे। आपकी गेहूं की फसल की ग्रोथ भी अच्छी तरीके से हो जाएगी और जो आपकी गेहूं की फसल पीली पड़ गई है, पीलापन भी आपकी गेहूं की फसल से तीन से चार दिन के अंदर छूमंतर हो जाएगा। इसके लिए आपको करना क्या है, दो तरीके में इसमें आपको बताने वाला हूं। दोनों तरीकों पर आपको ध्यान से ध्यान से पूरी बात सुननी है। पहला तरीका थोड़ा अलग है और दूसरा तरीका थोड़ा सा अलग है। दोनों बातें पूरी सुने और तब आप वीडियो को स्किप करें। पहला तरीका किसान भाई यह है कि आपकी गेहूं की फसल के अंदर हो सकता है नाइट्रोजन की कमी हो गई हो। यदि आपको लगता है कि नाइट्रोजन की कमी आपकी गेहूं की फसल के अंदर है तो आप लगभग डेढ़ से लेकर दो किलोग्राम यूरिया आपको ले लेना है और उसके साथ में किसान भाइयों आपको जिंक सल्फेट लेना है। जिंक सल्फेट आपको इक्कीस परसेंट में लेना है और इसकी मात्रा आपको लेनी है पाँच सौ ग्राम। ये पूरी डोज एक एकड़ गेहूं के खेत के लिए मैं बता रहा हूं, इस बात को आप नोट कर लें। और लगभग एक सौ बीस से लेकर एक सौ तीस लीटर पानी के अंदर आपको डेढ़ से दो किलोग्राम यूरिया डाल लेना है और लगभग 500 ग्राम जिंक सल्फेट डाल लेनी है 21 परसेंट में जो आती है। इन दोनों को मिक्स करके आपको अपनी गेहूं की फसल पर इसका स्प्रे कर देना है। इससे गेहूं की फसल की बढ़वार भी होनी शुरू हो जाएगी और पीलापन भी दो से तीन दिन के अंदर गायब हो जाएगा। दूसरा किसान भाइयों, दूसरा तरीका यह है कि आपको जो है एनपीके उन्नीस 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 ले लेना है और इसके अंदर आप जिंक सल्फेट मिला सकते हैं इक्कीस परसेंट वाला। यदि जिंक की कमी आपकी गेहूं की फसल के अंदर आपको दिखाई नहीं दे रही कि जिंक की कमी नहीं है, तो आप सिर्फ एनपीके उन्नीस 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 का ही इसके अंदर स्प्रे करेंगे, वो भी एक किलोग्राम की मात्रा एक एकड़ खेत के लिए बहुत है। जिसकी जो पानी की मात्रा की बात करूं तो 120 से 150 लीटर पानी के अंदर आप एनपीके उन्नीस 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 डाल सकते हैं और इसका स्प्रे अपनी गेहूं की फसल पर कर सकते हैं। ये सभी कार्य लगभग आपको 45 से 50 दिन की गेहूं पर ही करने हैं। यदि गेहूं की फसल आपकी 50 दिन से ज़्यादा बड़ी हो गई है तो आप ये कार्य अपनी गेहूं की फसल पर ना करें। 50 दिन से पहले ही गेहूं की अवस्था पर यह कार्य आप कर सकते हैं। एक बात का विशेष ध्यान और देना है आपको कि सिंचाई करने से पहले आपको स्प्रे मारना है। मान लीजिए आज आप यदि स्प्रे मार रहे हैं तो आप कल की डेट में आपको अपनी, अपने खेत में सिंचाई अवश्य करनी है। ऐसा ना करें कि आज आपने स्प्रे कर दिया और सिंचाई कर रहे हैं आप आठ से दस दिन के बाद, तो इससे आपकी गेहूं की फसल पर उल्टा असर भी दिखाई दे सकता है। या फिर आपने आज सिंचाई की हो तो आपसे आज से आप तीन या चार दिन बाद भी इसका स्प्रे कर सकते हैं, तब भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं आएगी। मैं पूरी जानकारी आपको दे चुका हूं कि किस तरीके से आपको क्या करना है। अब मैं बता देता हूं कीमत, कि कीमत का खर्चा आपको लगभग कितना आने वाला है। यदि आप एनपीके उन्नीस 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 की बात करें तो ये मार्केट में आपको लगभग सौ रुपये के आसपास मिल जाता है, क्योंकि जो इफ्को का आता है अठारह अठारह अठारह, ये आपको अस्सी से पचासी रुपये का आपको मिल जाता है। आप उन्नीस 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 की जगह अठारह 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 भी ले सकते हैं, ये भी काफ़ी अच्छा काम करता है। बात कर लेते हैं दूसरे वाला जो हमारा तरीका था जिसमें जिंक सल्फेट और मैं यूरिया मिलवा रहा हूँ, तो यूरिया की दो किलो की मात्रा कीमत आपको जानकारी में है कि ज़्यादा महंगा आपको नहीं मिलेगा, और जिंक सल्फेट जो है लगभग तीस से चालीस रुपये का आपको आधा किलोग्राम मिल जाएगा। इस तरीके से किसान भाई लगभग अस्सी से सौ रुपये के खर्चे में ही आप अपनी गेहूँ की फसल की बढ़वार भी ले सकते हैं, ग्रोथ बढ़ा सकते हैं, और जो आपकी गेहूं की फसल के अंदर पीलापन आ गया था, पीलापन भी आप बिल्कुल गायब कर सकते हैं, छूमंतर कर सकते हैं। इस तरीके से किसान भाइयों आप अपनी गेहूं की फसल को अच्छी तरीके से ग्रोथ में ले सकते हैं और अच्छा उत्पादन आप निकाल सकते हैं। यदि आपकी गेहूं की फसल 40 से 45 दिन के आसपास है तो इससे आपकी गेहूं की फसल की टिलरिंग भी बढ़ेगी, ग्रोथ भी बढ़ेगी और पैदावार में तो अंतर 100% आएगा ही आएगा। तो उम्मीद है मैं आपको एक सही और अच्छी जानकारी दे पाया हूं। यदि वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए राम राम जी।